हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे आलू से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने तीन मीडियम उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को हमने छील लिया है। अब इसे हम अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो आलू को कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो देखिए हमने आलू को अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब इसमें डालेंगे आठ से नौ चम्मच कॉर्नफ्लोर, एक चम्मच से थोड़ा कम काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर की जगह पर आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। अब इसमें डाल देंगे तीन से चार चम्मच तेल। इसे भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसे हाथ से अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे मिलाते हुए आटे के डो के जैसा बना लेंगे। इसमें पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी का ही हम इसे डो के जैसा बनाएँगे। तो देखिए हमने डो के जैसा बना लिया है। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएँगे। अब इसमें से थोड़ा सा डो लेंगे और इस तरह से हथेली से घुमाते हुए इसे चिकना कर लेंगे और इसे हम देखिए इस तरह से इसे बना लेंगे। अब हम एक फोर्क लेंगे और फोर्क की सहायता से इसे हम इस तरह से कर देंगे ताकि ये देखने में अच्छा लगे। आप चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं। अब इसे हम एक प्लेट में रख लेंगे। इसी तरह हम सभी को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने सभी को बनाकर तैयार कर लिया है। गैस पर हमने तेल गर्म होने के लिए डाल दिया है। तेल को हम मीडियम गर्म करेंगे। अच्छी तरह से तेल को गर्म नहीं करेंगे, ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे। अब इसमें एक एक करके डाल देंगे। जितना इस पैन में आ सके उतना हम डाल देंगे। इसे तुरंत नहीं पलटेंगे, थोड़ी देर बाद पलटेंगे। गैस यहाँ पर मीडियम रखेंगे।
अब थोड़ी देर बाद इसे हम पलट देंगे और दोनों तरफ से पलटते हुए इसे गोल्डन होने तक इसे हम फ्राई करेंगे। इस नाश्ते को बनाकर आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं या चाहे तो आपको जब मन चाहे तब इसे आप बनाकर खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार आप बना लेंगे तो आपको ये नाश्ता बार-बार बनाने का मन करेगा। तो देखिए अब ये दोनों तरफ से अच्छी तरह से गोल्डन हो चुके हैं। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। निकाल कर इसे हम एक प्लेट में रख लेंगे। इसी तरह हम सभी को फ्राई कर लेंगे। तो हमने सभी को फ्राई कर लिया है। तो लीजिए आलू का टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे आप झटपट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आप भी इस तरह से इस नाश्ता को बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।